जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अप्रैल माह के बारे में। अप्रैल का महीना शुरू हो चुका है, जो इस वर्ष 2022 का चौथा महीना है। और ये महीना अपने आप में एक विशेष महीना होने वाला है, विशेष माह है ये, क्योंकि ये एक ऐसा महीना है जिसमें सभी नवग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य से लेकर चंद्र से लेकर राहु, केतु, शनि, गुरु, शुक्र, मंगल, हर ग्रह का राशि परिवर्तन इस एक महीने में होने वाला है। और साथ ही इस महीने से हिंदू कैलेंडर के हिसाब से नव वर्ष की शुरुआत भी होती है। ये नए वर्ष का भी दिन होता है, जो कि तीन तीन राजयोगों में होने वाला है। तो ये जो महीना है, ये कुंभ राशि के लिए किस तरह की ऊंचाइयों को देने वाला होगा, किस तरह से सफलता देने वाला होगा, चलिए जानते हैं विस्तार से इस अप्रैल माह के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलते रहेंगी। तो अप्रैल माह की बात कर रहे हैं। इस महीने में जैसा कि मैंने बताया कि सभी ग्रह राशि बदलेंगे। राहु केतु का जो गोचर है वो विशेष रूप से मायने रखेगा, क्योंकि 18 महीने के बाद राहु केतु राशि बदलने वाले हैं। इसके बाद जो गुरु का गोचर है वो भी विशेष मायने रखेगा, क्योंकि गुरु आपके द्वितीय भाव में बैठने वाले हैं, धन भाव में ये गोचर होगा। अब कुंभ राशि के जातक एक बात तो बिल्कुल समझ लें कि इस महीने में सफलता की नई ऊंचाइयों को आप प्राप्त करने में सफलता हासिल करेंगे। मंगल जो हैं सात अप्रैल को अपनी मूल राशि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, यानी कि इस महीने की शुरुआत में ही आपके लगन में मंगल बैठ जाएँगे। अब मंगल जो हैं व्यक्तिगत रूप से आपके लिए बड़े उत्तम रिजल्ट देने वाले हैं। साथ ही अगर हम कार्य क्षेत्र के हिसाब से देखें तो भी आपके लिए एक बहुत ही आनंदमय समय का संकेत दे रहे हैं, यानी आपका जो जीवन है उसमें आनंद ही आनंद बीतने वाला है। मंगल बहुत अच्छे योग लेकर आया है आपके लिए, बहुत उत्तम रिजल्ट आपको देगा। और बुध भी जो है वो 8 अप्रैल को आपके तृतीय भाव में गोचर कर जाएँगे, जो कि मेष राशि है। और बुध का ये जो गोचर है ना, ये एक बड़ा सकारात्मक प्रभाव लेकर आया है आपके जीवन में। वास्तव में जो आपके जीवन को बेहतर बनाने वाला है वो है राहु। और राहु का परिवर्तन आपके लिए विशेष रूप से मायने है, क्योंकि ये भी मेष राशि में गोचर करेंगे 12 अप्रैल को, और केतु भी 12 अप्रैल को ही तुला राशि आपके नौवें भाव में गोचर करेंगे। तो सबसे जो महत्वपूर्ण गोचर है आपके लिए वो राहु और केतु का होने वाला है, क्योंकि इनका बदलाव, बेशक ये राक्षस ग्रह हैं, बेशक इनके पास कोई अपनी स्वामित्व वाली राशि नहीं है, लेकिन मायने बहुत रखते हैं। जीवन में उलट फेर करने के लिए, बड़े बड़े तौर पर बदलाव करने के लिए इन ग्रहों को जिम्मेदार ठहराया जाता है।
केतु भाग्य भाव में जाएँगे और ये जो स्थिति होगी, ये महत्वपूर्ण रूप आपके लिए लेगी, महत्वपूर्ण रूप से स्थितियों में परिवर्तन होगा। तेरह अप्रैल गुरु बृहस्पति द्वितीय भाव अपनी राशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। ये भी इस महीने आपके जीवन की बेहतरी के लिए, बदलने के लिए आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव रहने वाला है। यानी कुछ ग्रह तो ऐसे हैं इस महीने में जो आपको एक नई ऊंचाई तक लेकर जा सकते हैं, जो आपकी जीवन की जो रेखा है, आपकी जीवन रेखा है, उसको बदल सकते हैं। भाग्य या तकदीर जिसको हम बोलते हैं ना, उसको परिवर्तित कर सकते हैं। सकारात्मक परिणामों के लिए सूर्य मेष राशि, सूर्य का जो मेष राशि में गोचर होगा वो अगले समय में होगा, तब ये स्थिति मेष राशि में गोचर होगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और आपके कार्यस्थल पर जो आप अपना जो प्रभुत्व जमा कर रखेंगे, अपना जो आधिपत्य आप स्थापित कर पाएँगे, उसमें आपको सफलता हासिल होगी। अब इस महीने कुछ कुंभ राशि के जातकों को तो प्रमोशन मिल सकता है। अगर आप काफी समय से वेट कर रहे थे और आपको लग रहा था कि आपका प्रमोशन होगा, तो वो तैयार हो जाएँ, क्योंकि इतने बड़े बदलाव किसी महीने में नहीं होने वाले हैं और जब इतने बड़े बदलाव होंगे तो उनका रिजल्ट भी आपको उसी तरह से देखने को मिलेगा। 25 अप्रैल की अगर हम बात करें तो 25 अप्रैल को बुध वृषभ राशि में गोचर करेंगे और ये जो समय होगा ये विशेष रूप से आपके लिए आपके माता-पिता के साथ आपके संबंधों को मजबूत करने के लिए बहुत अच्छा होगा। जीवन भर वो आपकी सहायता करते रहेंगे, जीवन भर आपके लिए एक प्रेरणा के स्रोत बनने वाले हैं। आप बस उन्हें ये जरूर जताएँ, ये जरूर बताएँ कि आप उनसे कितना प्रेम करते हैं। देखिए, पेरेंट्स एक दौर पर जाकर जब आप बड़े हो जाते हैं तो आप उनसे ये जताना भूल जाते हैं कि आप अपने पेरेंट्स से कितना प्यार करते हैं। पेरेंट्स भी ये लालसा रखते हैं कि बच्चे बड़े हो गए हैं, तो आप उनको समय-समय पर इस चीज का एहसास कराएँ। ये जरूर आप इस महीने आप जरूर करें इस, इस कार्य को। 27 अप्रैल को क्या होगा, शुक्र जो है वो मीन राशि में गोचर कर जाएँगे, तब थोड़ा सा ये परेशान कर सकते हैं, थोड़ा बहुत कर सकते हैं, इतनी बड़ी बात नहीं होगी और ये महीने के अंत की बात है। तब आपके जो खर्चे हैं ना वो बढ़ सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा खर्च करने की तरफ चलेंगे, लग्जरी चीजों की तरफ चलेंगे। और उसके बाद का जो परिवर्तन होगा 29 अप्रैल, ये होगा आपकी राशि स्वामी शनि का, और वो भी आपके लग्न में, यानी अपने ही घर लग्न में आपके प्रवेश करेंगे, जो आपके लिए सकारात्मक प्रभाव देने वाला होगा। तो एक नई ऊंचाई देने वाला होगा, सफलता की नई ऊंचाई को आप छू छू सकेंगे। तो इस साल, इस पूरे वर्ष का आप ले लीजिए, जनवरी से लेकर और दिसंबर तक का सबसे उत्तम, सबसे सफलता देने वाला महीना अप्रैल का महीना है।
बस आपको अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए अपने दृढ़ संकल्प को बनाए रखना है, अपने साहस को बनाए रखना है। बाकी ये महीना जो आपको देने वाला है, उसको लेने के लिए भी आप तैयार रहें। तो ये जो ग्रह गोचर हैं, ये आपको बड़े सुधार देंगे, सुखद परिणाम देने वाले हैं। और जो सरकारी विभाग से जुड़े हैं ना, उनके जो कार्य है, वो भी संपन्न होंगे। अगर आप किसी सरकारी टेंडर के काम से जुड़े हुए हैं तो और या फिर किसी भी तरह के सरकारी टेंडर का आवेदन करना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से भी ये गोचर आपके लिए बड़ा ही अनुकूल रहेगा। प्रेम विवाह विवाह संबंधी बातें करें तो विवाह संबंधी बातें होंगी और विवाह संबंधी बातें सफल भी रहेंगी। मांगलिक कार्यों का सुअवसर प्राप्त हो सकता है। काफ़ी दिनों का दिया गया जो धन है, वो भी आपको वापस मिलने की उम्मीद बनी हुई है। इस महीने में आपको आपका उधार दिया गया पैसा या फंसा हुआ धन प्रयास करने पर ज़रूर प्राप्त हो सकता है। स्टूडेंट्स की अगर हम देखें कि स्टूडेंट्स के लिए इस महीने में क्या कुछ खास होने वाला है तो गुरु जो कि आपके द्वितीय भाव में जाएँगे, जो शिक्षा को देखते हैं, ज्ञान के दाता हैं, वो कहीं ना कहीं आपको मेहनत कराने वाले होंगे, मेहनत कराएँगे आपसे। शनि जो कि आपकी लगन के स्वामी है, साथ में विदेश को भी देखते हैं तो वो उन बच्चों के लिए अच्छे हैं जो हायर एजुकेशन प्राप्त करने के लिए बाहर जाना चाहते हैं और बड़ा कोशिश कर रहे हैं तो अपनी कोशिशों को बढ़ा दें। इस महीने की जो ग्रहों की स्थिति है, वो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसे पॉजिटिव रिज़ल्ट ज़रूर देगी जो आपके लिए बड़े उत्तम होने वाले हैं। तो किसी, कुछ इस तरह से ये महीना आपके लिए सौगात लेकर आया है। अब आपका ये काम है कि आप इस महीने से कितना लाभ उठाते हैं, आप इस महीने को किस तरह से अपने लिए अनुकूल बनाते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।